Welcome back छात्रों, आज की इस video में हम आपको कक्षा दसवीं का जो विषय हिंदी है उसका जो असाइनमेंट नंबर थ्री है, यानी कि अक्टूबर माह का असाइनमेंट छत्तीसगढ़ बोर्ड का कक्षा दसवीं का पूरा का पूरा बताने वाले हैं गाइज आपको सॉल्यूशन के साथ। तो बने रहिएगा video में एंड तक और Subscribe कर लेना चैनल को और भी मोर video पाने के लिए छत्तीसगढ़ बोर्ड की। गाइज करते हैं पेपर को स्टार्ट। बीस नंबर का आपका पेपर है। सबसे पहला क्वेश्चन गाइज आपका इसमें रहेगा, छत्तीसगढ़ की जनता के लिए वीर नारायण सिंह की लोकप्रियता के कोई तीन कारण लिखिए। दूसरा है, गृह प्रवेश कविता में अतिथियों और चिड़ियों में क्या समानता बताई गई है, कोई तीन समानताएं लिखिए। तीसरा है, नाचा विधि को संक्षेप में समझाइए। चौथा है, सूबा गीत और पंथी नृत्य की विशेषताएं लिखिए व इनके दो दो गायकों के नाम लिखिए। ओके गाइस, then आपका फिफ्थ क्वेश्चन है, यानी कि पांचवा, निम्नलिखित विषयों में से किसी एक विषय पर लगभग डेढ़ सौ से दो सौ शब्दों में निबंध लिखिए, जिसमें कोरोना वायरस एक महामारी, विद्यार्थी और अनुशासन, जीवन में खेलों का महत्व है। तो गाइस ये थे आपके क्वेश्चन। अभी हम इसके सॉल्यूशन देखते हैं। तो गाइस क्वेश्चन नंबर फर्स्ट जो है आपका, छत्तीसगढ़ की जनता के बीच वीर नारायण सिंह की लोकप्रियता के कोई तीन कारण लिखिए। आपका फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर है, उत्तर आप देख सकते हो पहले क्वेश्चन का। इसमें आपको सबसे पहले पहला पॉइंट डालना है, ओके फर्स्ट पॉइंट डालना है, then लिखना है अमर शहीद वीर नारायण सिंह की प्रेरणा से ही उत्तर से, सॉरी उत्तर प्रदेश नहीं है, एक सेकेंड गाइस, हाँ तो गाइस इसका उत्तर है अमर शहीद वीर नारायण सिंह की प्रेरणा से ही प्रदेश सरकार ने देश का पहला खाद्य सुरक्षा कानून बनाया और इस कानून के जरिए लाखों गरीबों के भरपेट भोजन का अधिकार मिला। ओके then guys इसमें आपको सेकेंड पॉइंट डालना है, वो है वीर नारायण सिंह देशभक्त और निडर थे। Then आपको थर्ड पॉइंट डालना है, तो थर्ड पॉइंट में आपको डाल के लिखना है वे देश की आज़ादी के लिए अपनी जान देने वालों में से एक नाम शहीद और शहीद वीर नारायण सिंह जाने जाते थे। इन्होंने गोदाम से लूटा सारा अनाज गरीबों में बंटवा दिया था। वे 500 आदिवासियों की फौज बना अंग्रेजी सेना से भिड़ गए थे, जिसके बाद अंग्रेजों ने बीच चौराहों पर इन्हें तोप से उड़ा दिया था। ठीक है, थर्ड पॉइंट डालने के बाद आपको लिखना है यह उनकी लोकप्रियता के तीन प्रमुख कारण थे, एक लाइन छोड़ के। ओके सो गाइस इसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट था जो कि था सेकेंड, गृह प्रवेश कविता में अतिथियों और चिड़ियों में क्या क्या समानता बताई गई है, कोई तीन समानताएं लिखिए। तो गाइस इसका उत्तर आप देख सकते हो, गृह प्रवेश कविता में कवि ने अतिथियों और चिड़ियों में निम्नलिखित समानताएं बताई हैं।
इसमें पहली समानता है, कवि को चिड़ियों की चहचहाहट चहचहाहट से घर से अपना जैसा लगने लगता था, जिस प्रकार अतिथियों के आने पर घर में अच्छा लगने लगता था। दूसरा है, जिस प्रकार अतिथियों के आने से घर का सन्नाटा दूर होता है, उसी प्रकार चिड़िया के चहचहाने से घर का सन्नाटा दूर होता है। देन गाइस थर्ड पॉइंट है, जिस प्रकार चिड़िया के चहचहाने से कवि का अकेलापन दूर होता है, उसी प्रकार अतिथियों के आने से घर का अकेलापन दूर होता है। ठीक है, आपके थर्ड पॉइंट हो चुके। देन आपका गाइस इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, वो है तीसरा, नाचा विधि को संक्षिप्त में समझाइए। तो छत्तीसगढ़ के रायपुर, धमतरी धमतरी है ना, महासमुंद, दुर्ग, राजनांदगांव आदि जिलों में नाचा व्यापक रूप से प्रचलित है। नाचा अपने आप में एक पूर्ण विधा है। नाचा का उद्भव खड़े साज की गम्मत है ना, गम्मत से हुआ था हुआ है, जो मराठा छावनियों में सैनिकों के मनोरंजक का साधन थी। नाचा ने छत्तीसगढ़ क्षेत्र की लोक परंपराओं को अपनाकर अपने नृत्य स्वरूप का विकास किया। गम्मत में स्त्रियों की नकल करने वाला एक विशेष पात्र होता था, जिसे नाचा कहा कहते थे। इसी पात्र के आधार पर छत्तीसगढ़ नाट्य स्वरूप का नाम नाचा पड़ा। छत्तीसगढ़ के ग्रामीणों में भरपूर शिष्ट हास्य मौजूद है, जो नाचा में सहज रूप से प्रकट है। छत्तीसगढ़ के ग्रामीण बहुत अच्छे बातूनी हैं और अपनी मुहावरे हार भाषा में घंटों बातें करते रहते हैं। यह गुण नाचा के पात्रों द्वारा बोले जाने वाले संवादों में भी सहज ही प्रकट होता है। ओके गाइस, देन आपका फोर्थ क्वेश्चन देखते हैं, जो कि है शाखा सुबह गीत सुआ गीत और सुआ गीत और पंथी नृत्य की विशेषताएँ लिखिए व इनके दो दो गायकों के नाम लिखिए। तो गाइस जो सूबा गीत है आपका सूबा गीत है, इसकी जो पहली विशेषता आप लिखोगे, पहली दूसरी तीसरी वो उस टाइप से होंगी। पहला लिखोगे आप तो पहला पॉइंट होगा वह दीपावली। यह दीपावली के पर्व पर महिलाओं द्वारा गाया जाने वाला गीत है। इसमें शिव पार्वती का विवाह मनाया जाता है। यह श्रृंगार प्रधान गीत है। दो गायक आसाराम चंद्र काजी चंद्रिकाजी, ठीक है, आप लिख देख के लिख लो, Chandrikaji, Mamta Chandrakar. And then guys Panthi नृत्य है तो पंथी नृत्य की पहली विशेषता होंगी पंथी जो नृत्य है, तो पंथी नृत्य छत्तीसगढ़ के सतनामी जाति के लोगों द्वारा किया जाने वाला नृत्य है। यह नृत्य दिसंबर माह की अठारह तारीख से शुरू होता है। यह एक सामूहिक नृत्य है। देन थर्ड पॉइंट आप लिखोगे वह होगा, यह नृत्य बाबा गुरु घासीदास के जन्मोत्सव के रूप में शुरू हुआ था और दो नृत्यक हैं, देवदास बांजारे और दिलीप बांजारे। ठीक है, एंड गाइज आपका जो लास्ट क्वेश्चन नंबर फिफ्थ था है ना। तो उसमें आपका जो गाइस निबंध था, आप निबंध सिंपली चेक कर लेना। निबंध में आपको तो इजीली कहीं भी मिल जाएगा, तो आप गूगल से भी चेक कर सकते हो। ओके गाइस, तो थैंक्स फॉर वॉचिंग। यदि आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, शेयर कर लीजिएगा और सब्सक्राइब चैनल को ज़रूर कर लेना अनदर वीडियो पाने के लिए। और गाइज आपको पीडीएफ चाहिए सॉल्यूशन का तो टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो, वहाँ पर पीडीएफ प्रोवाइड कर दिया गया है। So thanks for watching.